इसलिए इस काम के लिए भी कुछ राइब कुछ नॉन कोविड हैं और नॉन कोविड हॉस्पिडल सारे इन लोगों को मैनेज कर रहे हैं सकार ने कई स्कीम्स बनाई हैं जहां पर हम लोगों को बीच आउट कर रहे हैं कुछ ऐसे फसिलिटीज हैं जहां पर घर घर जाके इन लोगों का मैनेजमेंट हो सकता है और द्वाईयां भी दी जा सकती है दूसरी चीज है कि जो लोग जिनको ओमर्टिटीज है और जिनकी उमर जादा है वो एक वन्रबल पॉपुलेशन माना जाता है क्योंकि इन लोगों में चांसिज हैं कि इन्फेक्शन जो है वो ज़्यादा सिवियर हो सकता है रिस्क फैक्टर इन्फेक्शन का नहीं है अगर आप पूरे प्रकॉशन रखेंगे तो जितना और लोगों को इन्फेक्शन का रिस्क है उतना ही आपको है लेकिन अगर आपको इन्फेक्शन होगा तो आपको इन्फेक्शन जो है वो ज्यादा सीरिस हो सकता है और क्योंकि आपको और बमारिया हैं वो भी एग्रेवेट हो सकती हैं चाहे हाट की प्रॉब्लम हो चाहे शुगर की प्रॉब्लम हो इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी जो प्राइमरी डिजीज है जो को मॉमडिटी है उसका पूरा ध्यान रखें अपना शुगर पूरा कंट्रोल करें उसको मॉनिटर करें घर में ग्लुको मीटर से देखें डॉक्तर से पूरा संपल करें आजकर टेली कंसल्टेशन हर एक हस्प्र एक सारे इन पेशिंस के रेगुलर तेली कंसल्टेशन से अडवाइज दे रहे हैं, उनकी शुगर वैल्यूस देखे, पता रहे हैं कि द्वाई गठा नहीं है या बढ़ा नहीं है, बढ़ा नहीं है, ड़क टेशर के भी मॉनिटरिंग हो रहे हैं, तो यह सब हमें करना है क्यूं जहां पर हम लोगों को बीच आउट कर रहे हैं, कुछ ऐसे फसिलिटीज हैं, जहां पर घर घर जाके इन लोगों का मैनेजमेंट हो सकता है और द्वाईयां भी दी जा सकती हैं, दूसरी चीज है है कि जो लोग जिनको ओम आपड़िटीज हैं और जिनकी उमर जादा है, व जितना और लोगों को इंफेक्शन का रिस्क है, उतना ही आपको है, लेकिन अगर आपको इंफेक्शन होगा, तो आपको इंफेक्शन जो है, वो ज्यादा सीरियस हो सकता है, और क्यूंकि आपको और बमारियां हैं, वो भी अग्रेवेट हो सकती हैं, चै हाट की प्रॉब् करें आज कर टेली कंसल्टेशन हर एक हॉस्पिल कर रहा है एम सारे इन पेशिंस के रेगुलर टेली कंसल्टेशन से अडवाइज दे रहे हैं उनकी शुगर वैल्यूस देखे पता रहे हैं कि द्वाई गठानी है या बढ़ानी है अब ड़क्टिशर के भी मॉनिटरिंग हो तो यह सब हमें करना है क्योंकि तब इनकी बेसिक बमारी अच्छे कंट्रोल में रहेगी तब स्वेरिटी ओफ इल्नेस भी कम होगी तो यह बहुत जरूरी है तो एक तो इन लोगों को प्रटेक्ट करना है कि वह अपने आपको अच्छी तना से आइसोलेट करके रखें ज् जैसे टेक्समेतिसोन है और और भी आएंगे और हॉस्पल ट्रीटमेंट की परामेटर्स जो है वो अच्छी होती जा रहे हैं तो यह दो चीज़े हमारे हाथ में हैं जब वैक्सीन आएगी अभी वैक्सीन में सारी दुनिया में 135 से ज्यादा वैक्सीन ट्राइल में हैं उन live है कि उमीद है कि उनमें से कुछ न कुछ या हमारे देश के वैक्सीन भी आगे बढ़ेंगे तो वैक्सीन आएगै ने बाने झाल झाल